अवाई यार देखिए तो रेलवे स्टेशन की बिल्डिंग या ला जवाब लखनौ और अवाँ यार हम है लखनौ में और आज है राम नम में और देखिए फूप चहल पहल है फूप ट्राफिक है और हम है फटफटिया पर भाई ये फटफटिया पर जरूर बैठें जब भी आप लखनौ आएं तो कि लखनौ की असली सुगंद आपको आउट्स फटफटिया पर बैठ कर भी मिने थी बहुत फटफट करती है और सारी हडिया हिला देती है और मुझे इस बात की अनुभूती हो रही है कि मैं कार की बहुत आदी हो गई हूँ पदा नहीं कब से मैं यह आटो और यह फटफटिया क्या कहते हैं इसे इस पर कभी नहीं बैठी और मतलब मुझे में स्टैमिना ही नहीं है बैठने का मेरी सारी हडिया हिल चुकी है मेरे दोनों जबड़े हिल चुके हैं लेकर मजा आ रहा है देखिए महतरमा खड़ी है और यह आउट अरे वाब प्रे कार में बैठकर आप इन सब चीजों से शील्ड हो जाते हैं और यह एक संडे वजार नगा हुआ है समान तरह के कपड़े और यह नोग छोंग होगे है किया बाद तो मैं आपको दिखा रही हूँ हूँ चहल पहल पुराने लखनों की तो कुछ नया कुछ पुराना मिल जलकर एक अद्भुट शहर अद्भुट अविसमर्लियर आलों की जी हाँ शब चुदा रही हूँ हूँ है जो वो प्रोग्राम देखते हैं वो जानेगे में किसके शब चुदा रही है और यह प्यारे प्यारे रिक्षा उन्हें बहुत लग रहे हैं कहीं पकार के स्कूल बसंक माती खिल रही है प्लाई ओवर्स बन चुके हैं लखनव एक बहुत मॉडर्न और बहुत सुन्दर साफ सुत्र शहर है मैंने कभी नहीं सोचा था के मझे इतनी खुबसूरती है जगह पर देखने को मिलेगी लखनव के बारे में मेरा वो खयाल जो था वो जाता रहा है लखनव इस नट अ सिटी अच्परियंस अच्परियंस वोग एक्स्परियंस वोग एक्स्प्लोड़े आउट आउट जस एरिया से हम दुजर रहे हैं थोड़ा पुराना एरिया है और जो नेया मॉडल लखनव है उसकी खुबसूरती के तो क्या कहने है